अरे रूसी, एक नंबर बताओ ना हमको।
अरे gora kaddu, मैंने कहा ना मुझे परेशान मत करो, तुम्हारे चक्कर में मैं भी फंस जाऊंगी।
अरे रूसी डरो नहीं, ये लड़का अब कुछ नहीं करेगा, ये हमसे दोस्ती कर लिया है, टोपा नहीं बोलेगा मैडम को। अरे बाबू, दीदी को बोलो ना कि तुम नहीं कंप्लेन करोगे तभी वो हमको बताएगी, नहीं तो वो हमको नहीं बता रही है। अरे हाँ हाँ दीदी बता दीजिए, हम नहीं कंप्लेन करेंगे।
ठीक है बाबू, लेकिन gora kaddu मैं तुम्हें एक नंबर तभी बताऊंगी जब तुम मुझे दो नंबर का आंसर बताओगे।
अरे रूसी हमको दो नंबर नहीं आता है। अरे भैया ये क्या बोल रहे हैं, आपको दो नंबर नहीं आता है तो आप दो नंबर किए बिना ही स्कूल आ गए हैं। अरे चुप रहो तुम, पगला है क्या, क्या बोल रहा है? हम दो नंबर क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा हमको लगा दो नंबर के बारे में बात कर रहे हैं, कोई नहीं पूछ लीजिए। अरे ये लड़का तो पागल है एक नंबर का, दिमाग खराब करके रखा है जब से बैठा है। खैर छोड़ो, हमको तो अपना EXAM देने से मतलब है, जल्दी जल्दी पूछ के लिख लेते हैं, नहीं तो फेल हो जाएंगे। काहे कि इस लड़का का कोई गारंटी नहीं है कब इसका मन बदल जाए और हमको चीट करने नहीं दे।
अच्छा तो तीन नंबर का आंसर बता दो।
अरे हमको तीन नंबर भी नहीं आता है रूसी, तुम हमको एक नंबर बताओ ना।
अरे तो कौन से क्वेश्चन का आंसर आता है तुमको?
अरे रूसी हमको कुछ नहीं आता है, हम जो पढ़ के आए थे वो फंसा ही नहीं EXAM में। हमको बता दो एक नंबर, नहीं तो हम फेल हो जाएंगे, हम कुछ नहीं लिखे हैं, प्लीज बता दो। पौन घंटा हो चुका है, हमारा कॉपी बिल्कुल खाली पड़ा है। अगर हम फेल हो गए तो पापा हमको बहुत मारेंगे। रूसी बता दो प्लीज।
एक नंबर का आंसर लिख के कौन सा तुम पास हो जाओगे, तब भी फेल ही होगे, तो उससे अच्छा वो भी नहीं लिखो।
अरे रूसी ऐसा मत करो, प्लीज बता दो, क्या कर रही हो तुम, हमारा दोस्ती भूल गई, प्लीज बता दो।
अरे तुमको बताने से मेरा क्या फायदा होगा, तुमको तो कुछ आता ही नहीं है। अब मेरा दिमाग मत खराब करो, वरना मैं ही मैडम से कंप्लेन कर दूंगी।
अरे तुम सही में हमको आंसर नहीं बताओगी? एक बार में बोल दो हाँ या ना।
अरे बोल तो दिया, नहीं दिखाऊंगी।
मैम रूसी हमसे बार बार पूछ रही है, दो नंबर का आंसर बता दो, डिस्टर्ब करिए, लिखने नहीं दे रही है। आप इसको समझा दीजिए, नहीं तो बाद में आप हम ही को डांटती है कि तुम चीटिंग कर रहे हो। समझा दीजिए इसको।
अरे ए लड़की, तुमको समझ नहीं आ रहा है? जब मैंने साफ साफ मना कर दिया कि कोई चीटिंग नहीं करेगा, सब कोई अपना अपना EXAM देंगे, तो फिर बार बार एक ही बात तुम सबको क्यों समझानी पड़ती है? चुप करके अपना EXAM दो, और नहीं आता है तो शांति से बैठो, दूसरे से पूछने की कोई जरूरत नहीं है।
अरे मैम मैं नहीं पूछ रही थी, gora kaddu झूठ बोल रहा है।
अरे चुप करके रहो, मैंने भी देखा तुम पीछे मुड़ी हुई थी, लिखी हो दो नंबर का आंसर।
No ma'am.
हाँ तो क्यों झूठ बोल रही हो, नहीं पूछ रही थी? चुप करके अपना EXAM दो।
अरे भैया मेरे साथ बैठ के आप भी चालाक हो गए हैं, दूसरे को कैसे फंसाया जाता है वो आपको भी लगता आ रहा है धीरे धीरे।
अरे बेटा तुमको पता नहीं हम कितना चालाक है, मेरा नाम gora kaddu है। तुमको भी बेटा तुम्हारा औकात दिखाएँगे, तुम बहुत हमको परेशान किए हो ना, इसीलिए तो तुमसे दोस्ती की है ताकि तुम्हारा पीठ पे खंजर भोंक सके हम। अरे तुम सही बोल रहे हो, तुम्हारे साथ रह के ना मेरे अंदर थोड़ा थोड़ा चालाकी आ गया है। ऐसे ही हमको कॉपरेट करते रहो, थोड़ा और चालाक हो जाएँगे हम। तुम देखना ना मैडम हमको खाली देखे नहीं, हम पीछे वाले से पूछ रहे हैं, उससे देख के हमको लिखना है, क्योंकि हम ऐसे नहीं तो फेल हो जाएँगे। अरे भैया वो तो आप पीछे वाले का देख के लिख लीजिएगा, लेकिन उससे पहले हमको चीटिंग करना है समझे, नहीं तो हम फेल हो जाएँगे। तो हमको पहले मेरे प्रश्न का उत्तर दीजिए, हमको लिखना है। अरे तुम अपना क्वेश्चन का आंसर हमसे क्यों पूछ रहा है, आगे वाला बच्चा से पूछो ना, वो तुम्हारे क्लास का है, हम तुम्हारे क्लास के थोड़ी ना है। अरे भैया उससे क्या पूछेंगे, वो तो मेरा ही इंतजार में आगे बैठा हुआ है, झूठे में खाली हाथ हिला रहा है। हम जब लिखेंगे ना तब वो लिखेगा, वो भकुआ है। अब चलिए जल्दी से हमको बताइए। अरे बाबू हम बता देंगे तुमको, अभी समय कम है, तुम्हारा तो छोटा छोटा आंसर होगा ना, बता देंगे, लिख देना। मेरा आंसर लिखने में हमको समय लगेगा, तुम तो दो तीन पन्ना लिखोगे, हमको तो दस पंद्रह पन्ना लिखना है, हम फेल हो जाएँगे, हमको लिखने दो, हम बाद में लिखा देंगे तुमको। अरे ऐसे कैसे भैया, आप तो जरूरत से ज्यादा होशियार बन रहे हैं, इतना भी होशियार बनने का जरूरत नहीं है समझे, पहले हमको लिखाइए, कम से कम हमको दो तीन आंसर बताइए तब अपना लिखिए, नहीं तो लिखने नहीं देंगे। अरे ये लड़का तो बहुत चंट है, एक नंबर का, दिमाग खराब करके रखा है, हमसे पूछ रहा है। अब देखते हैं आएगा तो लिखा देंगे, और नहीं आएगा ना तो ऐसा आंसर इसको लिखाएँगे कि लिखने के बाद भी फेल हो जाएगा, ऊपर से मास्टर इसको पकड़ के मारेगा जब कॉपी चेक करेगा तो कि लिखा क्या था ये। अब बताते हैं इसको gora kaddu क्या चीज है, दिमाग खराब किया है ना। अब देखो हम अपना उंगली टेढ़ा कैसे करते हैं। बताओ पहला क्वेश्चन क्या है तुम्हारा? अरे भैया पहला क्वेश्चन है टीचर को पत्र लिखिए, बताइए क्या लिखे। अरे तो लिखो ना, सेवा में श्रीमान अध्यापक महोदय, विषय आपकी सपुत्री के बारे में। अरे भैया ये सपुत्री क्या है, ये कौन सा शब्द है, ये हम लोग को मास्टर जी कभी नहीं पढ़ाए क्लास में। अरे हम तुमसे बड़ा है ना, हम पढ़े हैं, जो बोल रहे हो वो लिखो ना, देखना सौ में सौ मिलेगा। अच्छा अच्छा भैया बताइए, जल्दी बताइए नहीं तो समय हो जाएगा, लिखते हैं हम। हाँ लिखो, महाशय निवेदन पूर्वक कहना है कि मेरा नाम है टोपा और मैं आपके विद्यालय के कक्षा दो का छात्र हूँ। कक्षा दो? लेकिन मास्टर जी लोग तो कक्षा बोलते हैं, इतना हमको पता है भैया। अरे वो तो कक्षा दो क्लास को बोला जाता है ना, यहाँ पे पत्र चल रहा है, यहाँ पे कक्षा को कक्षा बोला जाता है। लिखो ना भाई, तुमको जो बोलते हैं लिखो। अरे हाँ हाँ भैया बोलिए। मैं आपकी सपुत्री पे मोहित हो गया हूँ, मैं अपने में आपकी सपुत्री को अपने नेत्र से निहारता हूँ। अरे भैया, आप तो बहुत कठिन कठिन शब्द सब बोल रहे हैं। स्पेलिंग भी देखते जाइए, ऐसा नहीं मेरा स्पेलिंग गलत हो जाए। अरे नहीं नहीं, स्पेलिंग तो बिल्कुल सही है तुम्हारा, बहुत अच्छा से लिख रहे हो तुम, बहुत चालाक हो। लिखो लिखो, आगे लिखो। ऐसे भी मास्टर लोग लिखने वाले का भाव देखता है, स्पेलिंग नहीं। एक दिन मैं आपकी सपुत्री को अपने दो चक्का वाहन पे विराजित करके ले जाऊंगा। अतः मेरी सहेली सपुत्री आपकी और उस कली का कलिंगर हूं मैं। हमारी इस ख्वाहिश को पूरी करने की आज्ञा दीजिए और दंपति का आशीर्वाद लीजिए। अब बस पूर्ण विराम लगा दो, इसके आगे मत लिखना, मास्टर तुमको अपना नंबर देगा। अरे भैया, पूर्ण विराम का स्पेलिंग। अरे वहां पे थोड़ा सा कॉपी को फाड़ दो। अरे भैया, आप सही बता रहे हैं ना? हमको लग रहा है आप उल्टा सीधा तो नहीं ना बता रहे हैं, फेल होंगे तो छोड़ेंगे नहीं आपको। अरे तुम कैसा बच्चा है, एक तो हम तुमको बता रहे हैं, ऊपर से तुम हमारे ऊपर भरोसा नहीं करा, इल्जाम लगा रहा है, तुम ऐसे नहीं मानेगा। रुको मैम, इधर आइए ना।
हाँ क्या हुआ?
ये लड़का देखिए, पता नहीं क्या गंदा गंदा अपना कॉपी में लिख रहा है और हमको बोल रहा है कि आप भी देखिए और भी बताइए इसमें क्या लिखे। हम इंटरनेट पे भी ऐसा कहानी सब लिख के पैसा कमाते हैं, उल्टा सीधा आइडिया दे रहा है। देखिए, अरे ये भैया हमको गलत सलत लिखा के फंसा रहे हैं, जरूर ये उल्टा सीधा कुछ लिखवाए हमको, हम छोड़ेंगे नहीं इनको अगर ये उल्टा सीधा लिखवाए होंगे तो।
अरे लड़का, कॉपी लाओ अपना। अरे ये घटिया लड़का, ये सब क्या लिखा है अपनी कॉपी में? इतना छोटा होके इतना गंदा गंदा बात सब लिखा है। चलो मेरे साथ प्रिंसिपल के पास।
अरे मैडम, ये सब हम नहीं लिखे हैं।
अरे चुप करके चलो मेरे साथ।
अरे मैडम, हमको छोड़ दीजिए, नहीं तो हम भी आपका कहानी सबको बता देंगे।
अच्छा, मेरी कहानी बताएगा, मेरी कहानी बताएगा। समझ में आया मैं कौन हूँ? मिस डेंडी। अब तो तुम्हें स्कूल से निकलवा के ही रहूंगी।
अरे अब मजा आया, ज्यादा होशियार बन रहा था, kala kaddu को फंसाया, हमको भी फंसाना चाह रहा था, gora kaddu के सामने अपना दिमाग चला रहा था। आया बड़ा, दो क्लास में पढ़ता नहीं, उछल ऐसे रहा था जैसे लगता है हमारा बाप हो, उसको उसका औकात दिखा दिए। होशियार बन रहा था गधा कहीं का, अब पता चलेगा उसको कि gora kaddu कौन है। तो दोस्तों देखे ना, हमसे जो पंगा लेता है उसके साथ हम क्या करते हैं। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा वीडियो। और kaddu joke चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगला वीडियो में। और हम लोग का नया चैनल आ गया है kaddu joke horror, सब्सक्राइब किए कि नहीं? सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए है। वहाँ नया वीडियो भी आ गया है, वहाँ हॉरर स्टोरी सब डलेगा। और वो हॉरर स्टोरी कौन लिख रहा है पता है? हम लोग के पापा। हम लोग के पापा हम लोग को बचपन में बहुत भयानक स्टोरी सब बताते थे, हम लोग को बहुत डर लगता था। देखिएगा, बहुत मजा आएगा आप लोग को वो स्टोरी देखने में। जाइए और देखिए, हम और kala kaddu भी रहेंगे वहाँ।